तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस AV learning YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको Pm Kisan सम्मान निधि की eKYC के बारे में बताएंगे। अगर आप अपनी Pm Kisan सम्मान निधि की eKYC करना चाह रहे हो और आपकी ये eKYC नहीं हो पा रही है, कभी आपका नो रिकॉर्ड फंड दिखा रहा है, कभी आपकी invalid OTP को दिखा रहा है और आप अपने स्टेटस चेक कर रहे हैं तो वहाँ पर आपका रिकॉर्ड आ रहा है, आपको किस्त भी पिछले में मिल चुकी है। तो इसका क्या सोल्यूशन है और इसको कैसे हम ठीक करेंगे और कैसे अपनी फुल अपनी केवाईसी को कर पाएंगे, इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट सॉल्यूशन बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हमें अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च करना है Pm Kisan, या फिर आप पीएम सम, किसान सम्मान निधि लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। चलिए हम Pm Kisan सम्मान निधि यहाँ पर लिखकर सर्च कर लेते हैं। Pm Kisan सम्मान निधि सर्च करने के बाद यहाँ पर कुछ ऐसा आएगा, इस पर भी हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने Pm Kisan सम्मान निधि की ऑफिशियल साइट खुल जाएगी। जैसे कि आप देख रहे हैं eKYC mandatory of Pm Kisan register farmer, please click eKYC option farmer corner. इसके लिए eKYC मैंडेटरी हो गया है और आधार की OTP के थ्रू हमारी ये eKYC होगी। अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपने सीएससी सेंटर जाकर, यानी कि जनसेवा केंद्र जाकर वहाँ से अपनी केवाईसी को करवा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा आ रहा है CSC centre. CSC centre का मतलब होता है जनसेवा केंद्र, वहाँ पर जाकर आपको अपनी eKYC करवा लेनी है। चलिए हम अपनी eKYC हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो यहाँ पर करके आपको दिखाते हैं। चलिए हम यहाँ पर eKYC वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आ रहा है eKYC न्यूज़ पर ही क्लिक कर देंगे। eKYC वाले पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह से पेज डिस्प्ले होगा। यहाँ पर हमें अपना आधार नंबर एंटर कर देना है और यहाँ पर जो कैप्चा को है वो एंटर कर देना है। यहाँ पर अपना आधार नंबर और कैप्चा को एंटर कर दिया। अब सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद ये रिकॉर्ड नो फंड दिखा रहा है। ये क्यों दिखा रहा है, कैसे हमको इसको सही करना है और हम अपना स्टेटस वैसे चेक करें। मैं आपको अपना एक बार स्टेटस भी चेक करके दिखा देता हूँ। मैंने बैक गया, बैक जाने के बाद यहाँ पर बेनिफिशरी स्टेटस पर क्लिक करेंगे। बेनिफिशरी स्टेटस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें अपना आधार नंबर को एंटर करके और सर्च पर गेट डाटा पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपना आधार नंबर एंटर कर दिया, गेट डाटा पर क्लिक कर देंगे। गेट डाटा पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा स्टेटस यहाँ पर सब कुछ चेक हो रहा है। मगर जब वहाँ पर हम जा रहे हैं और वहाँ पर हमारा नो रिकॉर्ड फंड दिखा रहा है, क्यों दिखा रहा है, कैसे आपको सही करना है वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। चलिए हम eKYC वाले ऑप्शन पर चलते हैं। वहीं पर हम अपनी eKYC वाले पेज पर आ गए। eKYC पर पेज पर आने के बाद यहाँ पर हमें अपने आधार नंबर को फिर से एंटर कर देना और जो कैप्चा है, कैप्चा वाले को यहाँ पर ये कैप्चा हमको एंटर नहीं करना है। जो कैप्चा है इसको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर हमें यानी कि इसको कैप्चा को दबा के रखना है उंगली से अपने मोबाइल फ़ोन में। अगर आप कंप्यूटर पर कर रहे हैं तो आपको वहीं पर ही लॉन्ग प्रेस करके कैप्चा को रखना है। फिर ओपन न्यू टैब पर क्लिक कर देना है। ओपन न्यू टैब पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरह से ये कैप्चा खुलेगा। इस कैप्चा को आपको कहीं नोट कर लेना, यही कैप्चा आपको यहाँ पर एंटर करना है। चलिए यहाँ पर हम अपना आधार नंबर एंटर कर देते हैं और जो कैप्चा हमने बताया ये वाला वो यहाँ पर हमें एंटर कर देना है। चलिए हम यहाँ पर अपना कैप्चा और आधार नंबर एंटर कर देते हैं।
अपना कैप्चा और आधार नंबर एंटर कर दिया। जो आप देख रहे हैं कैप्चा यहाँ पर है, यहाँ पर कुछ कैप्चा अलग है और जो मैंने आपको कैप्चा दिखाया था यह कैप्चा कुछ अलग है। चलिए हमने उस वाले कैप्चा को यहाँ पर एंटर कर दिया। अब सर्च पर क्लिक करेंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा आ गया ना, आधार eKYC नहीं रोको, नो रिकॉर्ड फंड नहीं दिखा रहा है। यहाँ पर हमें जो अपने आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसको एंटर कर देना है। आधार लिंकेड मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर कर दिया। अब गेट OTP पर क्लिक करेंगे। गेट OTP पर क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल फ़ोन पर एक OTP आएगी, वो OTP को यहाँ पर हमें एंटर कर देना है। यहाँ पर अपनी OTP को एंटर कर दिया। सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर देंगे। सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो दिखा रहा है invalid OTP, ये invalid OTP क्यों दिखा रहा है? क्योंकि हमारे जो Pm Kisan सम्मान निधि में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो अलग है और जो हमारे आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है वो अलग है, इसीलिए हमारा ये invalid OTP को दिखा रहा है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अलग है और आपके Pm Kisan सम्मान निधि के पोर्टल पर मोबाइल नंबर अलग अलग है, लिंक जो हमारे Pm Kisan सम्मान निधि में पोर्टल पर एक मोबाइल नंबर लिंक होता है जैसे हमारे आधार कार्ड में होता है, वैसे ही Pm Kisan सम्मान निधि के पोर्टल पर ही होता है। हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अलग लिंक था और हमारे Pm Kisan सम्मान निधि के पोर्टल पर अलग मोबाइल नंबर लिंक है, इसलिए हमारा ये invalid OTP को बता रहा है। हमें अपने नज़दीकी आधार सेंटर पर जाना है, वहाँ से मोबाइल नंबर को अपडेट कराना है, उसके बाद यहाँ पर हमें अपनी ऑथेंटिकेशन को करना है, यानी कि KYC को करना है। अगर आपको आधार मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको CSC सेंटर जाकर अपने इसको मोबाइल नंबर को चेंज कराना, यानी कि मोबाइल नंबर को चेंज करा लेना। CSC सेंटर पर कहीं कहीं हो जाता है, जो आप जो CSC सेंटर पर भी हो जाता है कहीं कर, मगर वो पूरा आधार अब नहीं बना पाते हैं, सिर्फ मोबाइल नंबर ही अपडेट कर पाते हैं। इसी तरीके से आपको करा लेना है मोबाइल नंबर को अपडेट, या फिर आपको अपने नज़दीकी आधार सेंटर पर चले जाना है। अगर आपको इसमें मोबाइल नंबर आधार कार्ड में लिंक नहीं है बिल्कुल ही, तो आपको CSC सेंटर से इसको अपनी eKYC को कंप्लीट करा लेना, उसके बाद आपकी जो भी किस्त वगैरह वो आ जाएंगी। यही तरीका था एक जो आपकी eKYC करने का, जो हमने इस वीडियो में आपको बता दिया। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो थैंक यू दोस्तों, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए जय हिंद जय भारत।